हेलो गाइस, मैं हूं गोलू और आप सभी का स्वागत है Golus Recipe में। आज हम बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट तरीके से paneer की सब्ज़ी, जिसे आप पनीर मसाले के नाम से भी फेमस है ये। तो आज हम इसे बनाने वाले हैं कुछ मिनटों में, लगभग 15 से 20 मिनट में ये आराम से सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाती है। और इसे कुछ टिप्स में दूंगा जिससे आपकी paneer की सब्ज़ी जो रहेगी ना बहुत अच्छी बनेगी और बहुत डिलीशियस लगेगी। तो अक्सर हम सोचते हैं कि paneer सब्ज़ी बनाने के लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स लगते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज हम वैसे ही रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएंगे, लेकिन कुछ इजी मेथड के साथ। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से paneer की सब्ज़ी बनाई जाएगी। तो paneer की सब्ज़ी बनाने के लिए इधर मैंने ले लिया है 500 ग्राम paneer. paneer के मैंने बड़े-बड़े टुकड़े किए हैं, आप चाहे तो छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने बड़े टुकड़े में रखे हैं। तो मैंने क्या किया है, प-, paneer को एक बाउल में ले लिया है। उसमें मैंने डाल दिया है 1 teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon red chilli powder. मसाले की क्वांटिटी हम इसमें ज़रा कम रखेंगे। तो मैंने इसमें डाल दिया है 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा मैंने कम प्रमाण में नमक इसमें ऐड किया है, क्योंकि हमें सब्ज़ी में तो नमक का यूज़ करना ही है। तो इस तरीके से ये देख सकते हो मैंने सारे मसाले को paneer में एकदम अच्छी तरह से कोट कर लिया है। इससे जो हमारी paneer की सब्ज़ी रहेगी ना, हमें बहुत जूसी जूसी लगेगी। तो मैंने paneer को एकदम अच्छी तरह से कोट करके इसे मैरिनेट करके हमें रखना है 15 मिनट तक। अगर आपको मैरिनेट नहीं करना है तो आप फ्रीज में 5 मिनट तक आराम से रख सकते हो। तो इधर मैंने kadhai को गर्म होने के लिए डाल दिया है। उसमें मैंने ऐड किया है लगभग 3 टेबलस्पून Oil. Oil की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रखी है क्योंकि हमें paneer को फ्राई करना है। तो मैंने इधर ऑयल को एकदम अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है और अपने सारे paneer जो है ना इसमें एक एक करके डाल दिया है। paneer को हमें एकदम अच्छी तरह से भून लेना है, जिससे जो हमारा मसाले का कोटिंग रहेगा ना वो एकदम अच्छी तरीके से इसमें आ जाएगा। तो मैंने एक एक करके सारे paneer इसमें डाल दिए हैं और इसे एकदम अच्छी तरह से हम कुक कर लेंगे, यानी फ्राई कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो इसे मैंने paneer किस तरह से डाल दिया है और इसे हमें जल्दी जल्दी कुक करना की ज़रूरत नहीं है, हम इसे मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे, क्योंकि जल्दी जल्दी में आप कुक करोगे तो आपके paneer के अंदर एकदम अच्छी तरह से स्वाद नहीं आएगा। ये देखिए हमारा paneer जो है कितने अच्छी तरह से इसका कलर चेंज हो रहा है। तो ये देख सकते हो आप हमारा paneer जो है कितने अच्छी तरीके से पक रहा है, यानी मतलब फ्राई हो रहा है। paneer ज़्यादा टाइम के लिए हमें फ्राई तो नहीं करना है, हमें 1.5 मिनट तक टाइम लगा के रख लीजिएगा आप, 1.5 मिनट तक ही हमें paneer को फ्राई करना है। तो ये देखिए हमारा paneer जो है 1.5 मिनट के अंदर कितने अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसकी कोटिंग देख सकते हो आप कितनी अच्छी आई है। तो मैंने सारे paneer को एकदम अच्छी तरह से फ्राई करके बाउल में निकाल दिया है। गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है और इसमें मैं ऐड करूँगा प्याज। इसमें मैंने 3 बड़े साइज़ की प्याज को लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है।
तो मैंने इसमें सबसे पहले डाल दिया है प्याज। मैंने ऑयल नहीं निकाला है क्योंकि हमें इसे एक तरह से भूनना है प्याज को। तो प्याज को थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गार्लिक और टमाटर जो हमने लिए। अगर आपके घर में अदरक अवेलेबल हो तो आप अदरक डाल सकते हो। तो ये देख सकते हो आप, हमारा प्याज जो है वो हल्का भुन गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो मैंने डाल दिया है इसमें लगभग पंद्रह से लहसुन की कलियाँ जो मैंने ले ली थी वो डाल दिया है और टमाटर भी मैंने दो बड़े साइज़ के लिए थे उसमें डाल दिया है। अब हम इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो, हम इसे मीडियम फ्लेम पे एकदम अच्छी तरह से थोड़ी देर तक भुनना है। लगभग पाँच मिनट तक हम इसे एकदम अच्छी तरह से भून लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो, ये हल्का हल्का भुनना रेडी हो चुका है। हमें और थोड़ी देर तक इसे भुनना है जब तक हमारा टमाटर जो है गल ना पाए। तो ये देख सकते हो हमारा टमाटर जो है स्किन छोड़ना शुरू कर चुका है, यानी ये एकदम अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसे एक ग्राइंडर जार में निकाल कर इसकी अच्छी से पेस्ट बना लेंगे। तो मैंने तेल को थोड़ा इसमें एक्स्ट्रा तेल नहीं डाला है, जितना तेल मैंने स्टार्टिंग में डाला है उसी तरीके से मैंने सारी सब्ज़ी जो है बनाया इस। तो मैंने तेल को एकदम अच्छी तरह से गर्म करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है अपने पेस्ट जो मैंने मिक्सर ग्राइंड में एकदम अच्छी तरीके से पीस लिया है, यानी ग्राइंड अप कर लिया है। तो मैंने प्याज, टमाटर और लहसुन को एकदम अच्छी तरह से ठंडा कर दिया था और इसकी वजह से हम मिक्सर ग्राइंड में पीसने में आराम हुआ। अगर आपने गरम गरम पीसा तो आपका हाथ इसमें जल सकता है, आप इसमें प्रिकॉशन ज़रूर लीजिएगा। तो ये देख सकते हो ये हमारा एकदम अच्छी तरह से मसाला भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्पाइसेस। सबसे पहले मैंने डाला है इसमें वन टीस्पून गरम masala powder, one teaspoon turmeric powder, two teaspoon Kashmiri red chilli powder और स्वाद अनुसार नमक। और मैंने इसमें डाला है one tablespoon coriander powder. Coriander powder का थोड़ा सा ज़्यादा प्रमाण में यूज़ किया जाता है। तो ये देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च डालने से हमारा जो ग्रेवी का कलर जो है ना कितने अच्छी तरीके से आ गया है। तो अब हम इसे कवर करके लगभग पाँच मिनट तक एकदम अच्छी तरह से कुक करेंगे लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे हमें इधर कुक करना है। तो ये देख सकते हो आप ऑयल जो है एकदम अच्छी तरह से सेपरेट हो चुका है, यानी हमारा मसाला एकदम अच्छी तरह से बुनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा मलाई। मलाई जो रहता है ना पनीर की सब्ज़ी में बहुत ज़रूरी रहता है। इससे जो आपका पनीर की सब्ज़ी रहेगी ना बहुत अच्छी बनेगी, बहुत टेस्टी बनेगी, एकदम टेम्पटिंग भी दिखेगा दिखने में और खाने में भी बहुत टेस्टी होगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध या मलाई ऐड करके इसे एकदम अच्छी तरीके से कवर करके रख दिया है। अगर आपके पास मलाई अवेलेबल ना हो तो आप इसमें फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं या दूध डाल के इसे एकदम अच्छी तरह से भून लीजिएगा, जिससे जो इसकी सब्ज़ी रहेगी ना बहुत अच्छी बनेगी। तो ये देख सकते हैं आप, ये एकदम टेम्पटिंग लग रहा है दिखने में ही। तो मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा पानी। बॉल में मेरा मसाला थोड़ा सा लग गया, लगा रह गया था, इसकी वजह से मैंने इसमें थोड़ा सा गर्म पानी इसमें डाल के इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स करके इसमें डाल दिया है। हमारी पनीर की सब्ज़ी इन शॉर्ट बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। ये देखिए हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर एकदम अच्छी तरह से रेडी हो गई है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो चैनल से सब्सक्राइब।